Hello friends, welcome to my YouTube channel Education Hint में। आज हम बात करने वाले हैं history के नए चैप्टर मगध साम्राज्य और यूनानी आक्रमण के बारे में, जो आ, आज का सेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसमें हम top MCQ questions, one liner questions के बारे में बात करने वाले हैं। तो आप हमारे साथ बने रहने के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आज के चैप्टर का पहला क्वेश्चन होगा, ये पद एवं मगध साम्राज्य के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। उसका पहला क्वेश्चन है, मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? ये बिंबिसार था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया। ये मगध राज था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध के राजवंश के कालानुक्रमानुसार जो क्रम है उसके बारे में बताना है। उसका आंसर होगा हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश और मौर्य वंश। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के सोलह महाजनपदों के विषय में किस बौद्ध ग्रंथ में जानकारी मिलती है? ये अंगुत्तर निकाय से जानकारी मिलती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? ये उदयन थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो यूनानी आक्रमण के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसके बारे में है। इसका पहला क्वेश्चन होगा, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? ये चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानियों को भारत से बाहर निकाल दिया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे थे? ये श्रवण बेलगोला में इन्होंने अंतिम दिन गुजारे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, देवनामप्रिय के नाम से कौन विख्यात है? ये अशोक विख्यात हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, पाटलिपुत्र चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम समय में किस धर्म का अनुयायी हो गया था? ये जैन धर्म के अनुयायी हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के सारनाथ सिंह स्तंभ के फलक पर प्रदर्शित पशुओं का सही क्रम है। सही क्रम बताना है आपको, तो सही क्रम होगा अश्व, सिंह, हाथी और वृषभ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, मौर्य काल में विभिन्न प्रांतों की जो राजधानियां हैं उनका सही मिलान करना है। तो इसलिए पहला होगा उत्तरापथ तक्षशिला। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा अवंती राष्ट्र उज्जैनी उज्जैन से, प्राची पाटलिपुत्र, कलिंग तौशली से, दक्षिणापथ सुवर्णगिरी से। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, कलिंग युद्ध किस वर्ष में हुआ था? ये दो सौ इकसठ ईस्वी ईस्वी पूर्व में हुआ था।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था? ये मेगास्थनीज था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? ये तक्षशिला है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया गया? ये उपयुक्त से अपनाया गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध राज पर शासन किया? ये शुंग वंश ने शासन किया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित हुई? इसके बाद रिपीट कर देते हैं क्वेश्चन, अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित हुई थी? इसका आंसर होगा पाटलिपुत्र में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची का स्तूप किसने बनवाया था? ये अशोक ने बनवाया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, आप इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में डाल सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, अशोक ने शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन थी? ये प्राकृतिक भाषा थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था, ये जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, अशोक ने धम्म प्रचारक के रूप में श्रीलंका किसको भेजा था? ये महेंद्र तथा संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षतियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है? ये तेरहवें शिलालेख में दिया गया है। इसी में मौर्योत्तर काल के भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऐड किए गए हैं, तो उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। उनका पहला क्वेश्चन होगा, मौर्योत्तर काल का पहला क्वेश्चन है, कुणाल कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। ये कनिष्क थे, जो कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, शक संवत किसने और कब शुरू किया था? ये कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी ईसा पूर्व में शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, चरक किसके राज्य चिकित्सक थे? ये कनिष्क के राज चिकित्सक थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, कला की गांधार शैली किसके शासनकाल में पनपी थी? ये कनिष्क के राज में पनपी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, सातवाहन का सबसे बड़ा शासक कौन था? ये गौतमी पुत्र सातकर्णी था। तो ये थे कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मगध साम्राज्य एवं यूनानी आक्रमण से। तो आप तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो की ओर, तब तक के लिए धन्यवाद।